हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है बहुत इंपॉर्टेंट। तो आज की वीडियो हमारी है strategical planning versus operational planning के ऊपर, या फिर आप ये कह सकते हैं difference between strategical planning and operational planning. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्लानिंग की जो आपकी मोस्ट जो टाइप्स होती हैं या प्लानिंग जितने टाइप्स की होती हैं उनमें से जो ये दो टाइप है आपके स्ट्रैटेजिकल एंड ऑपरेशनल, इसमें कौन से मेन ऐसे डिफरेंस हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है जानने। बट उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने हुए छोटे से बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जितने भी फ्यूचर में वीडियोस अपलोड होने वाली हैं उसका नोटिफिकेशन भी आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। देखिए, आपने वो जोक तो सुना ही होगा कि मैंने, अ, मुझे कल की चिंता नहीं है, म-, अ, उतनी सेविंग्स है मेरे पास, मेरी फ-, टी पड़ी है परसों की, परसों को सोच करके। कि इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे जो टाइम पीरियड है जिसके बारे में आपने प्लान करके रखा हुआ है that is just एक छोटा सा टाइम पीरियड जो कि कल तक का है, परसों का नहीं है। यानी जो टाइम पीरियड यहाँ पे है जिसका आपने प्लान करके रखा हुआ है वो छोटा है। तो यहाँ पे जो पहला डिफरेंस बनता है वो यही है टाइम स्पैन को लेकर के, कि जो आपकी प्लानिंग आपका लॉन्ग पीरियड का डिपेंड होकर के या उसको आप कवर करके कुछ प्लानिंग करते हो तो वो आपकी किस में आती है, और जहाँ पे आप शॉर्ट टर्म को ध्यान में रखते हो तो वो प्लानिंग किस टाइप की होती है। तो चलिए देखिए, Strategical planning क्या होती है। यहाँ पे आप जो है लॉन्ग पीरियड कवर करते हो of time depending upon the nature of business and environment. यानी कि जब आप प्लान कर रहे हो, प्लानिंग यानी कुछ भी प्लान कर रहे हो अपने बिजनेस को लेकर के कि कितना प्रोडक्शन करना है, कैसे करना है, बिजनेस की ग्रोथ कैसे करनी है, और वहाँ पे अगर आपके माइंड में ये है कि मैं चार साल बाद अपने बिजनेस को कहाँ देखना चाहता हूँ और उसको ध्यान में रखते हुए आप चीज़ें प्लान कर रहे हो, then it is strategical planning. क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप जो लॉन्ग जो पीरियड है, जो पीरियड आप कवर कर रहे हो वो लॉन्ग पीरियड है, एक लंबा समय है, तो इसलिए यहाँ पे Strategical planning है कि सोच समझ के स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है। ऑपरेशनल का मतलब होता है जो daily day to day life चलते, चलती रह रही है या काम हो रहा है वो उसको आप कहते हो ऑपरेशनल, ऑपरेशनल वर्क कह लीजिए या ऑपरेशनल चीज़ें कह लीजिए। बट Operational planning यानी कि शॉर्ट टर्म प्लानिंग जो कि कम से कम एक साल तक की ऊपर हो सकती है। अब इसमें क्या है कि यार शॉर्ट टर्म में कितना हमें जो है काम करना है, तो यहाँ पे जो प्लानिंग हो रही होती है वो आपकी कवर करती है सिर्फ एक short term. Next is your level of management. यहाँ पे लेवल ऑफ मैनेजमेंट क्या है? अब देखिए, आप बैठे हो एक जो है, अ, चौकीदार से ऊपर वाली पोस्ट पे। अब उस सिचुएशन में क्या आप ऐसी प्लानिंग करोगे कि दो साल बाद, आने वाले चार साल बाद, आने वाले छः साल बाद मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा? ऐसा नहीं है पॉसिबल। तो Strategical planning जहाँ पे टाइम पीरियड लंबा होता है, जहाँ पे लंबे टाइम पीरियड को सोच करके प्लानिंग की जाती है, तो ये हक सिर्फ उन्हीं लोगों के पास होता है या ये चीज़ या ये ड्यूटी उन्हीं लोगों की होती है जो टॉप लेवल के मैनेजर्स होते हैं। जैसे आपके बिल्कुल टॉप लेवल के हो गए सी ई ओ, सी एफ ओ या इस लेवल के हो गए एम डी वगैरह, जो बिल्कुल टॉप लेवल पर होते हैं, वही ये सब चीज़ें Strategical planning करते हैं।
और वही जो है लंबे समय के लिए प्लानिंग करते हैं। वो आज की, वो आज की या कल की नहीं सोचते, वो दस साल आगे की सोचते हैं या चार साल आगे की या लंबे टाइम पीरियड की सोचते हैं। वहीं Operational planning जो है वो मिडिल लेवल या फिर लोअर लेवल के मैनेजर्स करते हैं। क्यों? क्योंकि उनको जो है थोड़े थोड़े टाइम पीरियड तक ही काम करना है, क्योंकि उन्हें पता है ऊपर से आदेश आएगा तो ही हम आगे करेंगे, और ऊपर से जब आदेश आता है तो वो उसको ध्यान में रखते हुए छोटे छोटे अपने जो है एक तरीके से बोल लीजिए अपने टारगेट्स बना लेते हैं एंड then उसके अकॉर्डिंग अपना प्लानिंग करते हैं। So that is your operational planning which is done by the middle level और lower level managers. Next is your scope. Scope क्या होता है? Strategical planning का जो स्कोप होता है वो पूरी एंटरप्राइजेस को कवर करता है। अब जो टॉप लेवल के मैनेजर्स हैं वो पूरे एंटरप्राइजेस के लिए फैसले लेते हैं। ऐसा नहीं है वो कहेंगे कि सिर्फ प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ये करेगा या ये करेगा, वो पूरा फैसला लेंगे और अपने नीचे वाले को सुना देंगे। अब जिसका भी जो डिपार्टमेंट होगा उसकी जो भी ड्यूटीज़ उस वजह से आने, आने वाली होंगी या बनेगी, वो फिर अपना उसके अकॉर्डिंग अपनी प्लानिंग करेंगे और फिर आगे उसको पास ऑन कर देंगे अपने सबॉर्डिनेट्स तक। ठीक है, तो ये होता है स्कोप। जो Strategical planning का स्कोप होता है वो पूरी एंटरप्राइजेस, पूरे बिजनेस को कवर करता है। जैसे अब मैं लोअर लेवल मैनेज, मैनेजमेंट पे बैठी हूँ, मैं सिर्फ एक सुपरवाइजर हूँ ये मान लीजिए, तो ऐसे सिचुएशन में मैं जो प्लानिंग करूँगी वो क्या होगा, वो एक स्पेसिफिक डिपार्टमेंट या फंक्शन को ही लेकर के होगा कि मेरा प्रोडक्शन का फंक्शन है तो मैं उसी फंक्शन को लेकर के कुछ प्लानिंग करूँ। अगर मैं अकाउंट्स में हूँ तो मैं अकाउंट्स का ही प्लानिंग कर पाऊँगी, ना कि अपने प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के लिए कुछ प्लान कर पाऊँगी। परचेज डिपार्टमेंट जो है मेरे लिए कुछ प्लान नहीं कर पाएगा। तो हर किसी डिपार्टमेंट का अपना अपना जो है प्लानिंग होगी। तो Operational planning में क्या होता है, वो स्पेसिफिक डिपार्टमेंट ही कवर करते हैं, अपने अपने डिपार्टमेंट ही कवर करते हैं, या फिर अगर फंक्शन के बेसिस पे हो रहा है तो अपना अपना फंक्शन ही जो है वो कवर करते हैं। और Strategical planning में वो पूरा बिजनेस कवर किया जाता है। Now the next one is your primacy. Strategical planning में क्या होता है, based on organisation objective and they proceed operational plans. और Operational planning में based on strategical plan and they succeed strategic, strategic plan. देखो Strategical planning में क्या होता है, ये आपके ऑर्गेनाइजेशन का जो ऑब्जेक्टिव है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन बिजनेस का ऑब्जेक्टिव है कि हमें सौ करोड़ दो सौ करोड़ का कमाना है या अपने डेप्ट कम करने हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए, उन ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखते हुए ये अपने जो है प्लान्स प्रोसीड करते हैं, दे प्रोसीड Operational प्लान्स। और वहीं पे Operational प्लान्स क्या करते हैं, स्ट्रेटेजिकल प्लान्स जो होते हैं उनको ध्यान में रखते हुए, उनको बेस बना करके ये अपने स्ट्रेटेजिक प्लान के साथ सक्सीड करते हैं। डिटेल्स, Strategical प्लान्स में क्या होता है, वो कंटेन करते हैं relatively less details and so are less specific. Strategical planning वालों ने बता दिया कि भाई हमने जो है ऐसे रॉ मटेरियल का परचेजिंग बनाना है, ये बढ़ाना है, ये करना है, वो करना है। वो ईच एंड एवरी डिटेल नहीं लिखेंगे, यानी कि जो बिल्कुल लोअर लेवल के मैनेजर्स हैं या लोअर लेवल के मैनेजर्स जिसको अथॉरिटी दे रहे हैं वो क्या काम करेगा, वो इनके प्लान में स्पेसिफिक नहीं होता। इनके प्लान में ये स्पेसिफिक होता है कि ओवरऑल क्या चीज़ें करी जानी है या किस तरीके से जो जो है।
बिज़नेस को आगे हमें ले जाना है या ये हमारा प्लान है। ऑपरेशनल प्लान्स जो होता है उसमें ज़्यादा डिटेलिंग होती है, उसमें ज़्यादा डिटेलिंग होती है and so are more specific, और इसलिए वो ज़्यादा स्पेसिफिक होता है। स्ट्रेटेजिक प्लान में इतनी जो है डिटेलिंग क्यों नहीं होती, क्योंकि उन्हें पता है उन्होंने अपने से नीचे जो मिडिल लेवल मैनेजर्स को बैठाया हुआ है जो अपने अपने ऑपरेशन अपने अपने फंक्शंस के टॉप पे हैं, उनके ऊपर इतना दिमाग है, हमें सिर्फ ये बताना है कि ये चीज़ करनी है, कैसे करनी है, they have to find it out, they are well educated और हम उनको इसी के लिए पेमेंट कर रहे हैं। और Operational planning में क्या होता है, उनको पता है ऊपर से ये आदेश आया है, अब इसको करना है, कैसे करना है, तो इसलिए वो डिटेलिंग में जाते हैं और डिटेलिंग में जा करके अपने प्लान्स बनाते हैं। That is why that is that are more specific. Now come to the next point, that is your resources. Strategical planning के जो रिसोर्सेज होते हैं वो क्या होते हैं, concern with the acquisition and allocation of new resources, कि कैसे एक्विजिशन करनी है, कैसे जो है न्यू रिसोर्सेज का एलोकेशन करना है, ये चीज़ें उनको कंसर्न में रहते हैं, ठीक है। और Operational planning में क्या होता है, made to utilize the given resources effectively, कि जो भी रिसोर्सेज रिसोर्सेज उनको मिल रहे हैं उसको जो है इफेक्टिवली उनको रिसोर्सेज को यूज़ करना। Next is your environment. Strategical planning में क्या होता है, made in the light of external environment. जो स्ट्रेटेजिकल प्लान्स होते हैं, बाहर का जो एक्सटर्नल बिजनेस के बाहर का जो इन्वायरमेंट होता है उसको ध्यान में रखते हुए, उसके थोड़ा उस पर प्रकाश डालते हुए या उसके प्रकाश में ही ये जो है Strategic planning की जाती है। They are generally based on long term forecast, और यहाँ पे क्या है, लॉन्ग टर्म को ध्यान में रखते हुए ये बनाए जाते हैं। Forecast of technological change, economical change, social political change etcetera, कि लंबे समय में जो है टेक्नोलॉजिकल चेंज होंगे, ये सब चेंजेस होंगे, उसके ऊपर बेस्ड करके ये सारी आपकी प्लानिंग होती है। और Operational planning में क्या है, operational plans are focused on the internal environment, कि इंटरनल इन्वायरमेंट पर ध्यान रखते हुए ऑपरेशनल प्लान्स बनते हैं of the firm so as to make effective use of firm's resources, ताकि फर्म के जो रिसोर्सेज हैं उसको इफेक्टिवली यूज़ किया जाए। So that's it for guys, that's it for today. I hope आपको जो है समझ में आया हो टॉपिक, अच्छा लगा हो और समझ में आया हो, पसंद आई हो वीडियो, तो please do subscribe the channel and hit the bell icon, साथ ही साथ share it with your friends. Take care of yourself and take care of your health.